तो ये है बच्चों आपके लिए टर्म टू स्पेशल प्रॉब्लम। और इस क्वेश्चन में ढेर सारे बच्चे अगर मैं देखूं तो गलती कर देते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। तो आइए बच्चों इसको हम समझते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है कि क्वेश्चन हमें क्या दे रखा है। A right triangle whose sides are 3 centimeter and 4 centimeter other than hypotenuse. एक आपके पास राइट एंगल ट्रायंगल है जिसकी एक साइड 3 सेंटीमीटर और दूसरी साइड इसकी 4 सेंटीमीटर है और ये हाइपोटेनस नहीं है। Is made to revolve about its hypotenuse, इसको इसके हाइपोटेनस के अबाउट में रिवॉल्व किया गया है बच्चों। Okay, then find the volume and surface area of the double cone so formed. और इस तरीके से जो डबल कोन बनता है उसका हमें वॉल्यूम और सरफेस एरिया यहां पर निकालना है। तो बच्चों क्वेश्चन ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मैं आपको एक प्रैक्टिकल वे में इसको समझाता हूं, बिल्कुल जुड़े रहिए हमारे साथ। सबसे पहले बच्चों आपको एक छोटा सा मैं वीडियो क्लिप दिखाने वाला हूं। इस वीडियो क्लिप में बच्चों अगर आप ध्यान से देखिए तो एक राइट एंगल ट्रायंगल है। सपोज करो ये एक साइड मैं यहां पर लिख देता हूं, ये सपोज करो एक साइड राइट एंगल ट्रायंगल की 3 सेंटीमीटर एंड एक साइड इसकी आपके पास 4 सेंटीमीटर, और जो लॉन्गेस्ट साइड बच्चों आपको यहां पर दिख रही है क्या है आपके पास 5 सेंटीमीटर की। अब ध्यान से समझना, अगर मैं इसको इसके हाइपोटेनस के अबाउट में रिवॉल्व करता हूं तो क्या होगा, इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। हाइपोटेनस के अबाउट जैसे ही मैंने रिवॉल्व किया तो आपको बच्चों यहां पर एक डबल कोन बनता हुआ नजर आ रहा है। क्या नजर आ रहा है बच्चों? आपको यहां पर एक डबल कोन बनता हुआ नजर आ रहा है। एक बार मैं वापस से रिप्ले कर देता हूं। जैसे हाइपोटेनस के अबाउट मैंने इसको रिवॉल्व किया, यहां से रिवॉल्व कर रहे हैं तो एक डबल कोन बनता हुआ आपको नजर आ रहा है। ठीक है बच्चों, तो इस डबल कोन का हमें सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम आपका निकालना है। चलिए तो अब आ जाते हैं इस क्वेश्चन पर और अपने फिगर को कैसे हमें सॉल्व कर रहे हैं इस प्रॉब्लम को समझते हैं। ठीक है बच्चों, ये आपके Boards एग्जाम में टर्म टू के एग्जाम में पूछी जा सकती है आपसे। सबसे पहले अगर आप समझो कि हमने ले लिया सपोज करो एक राइट एंगल ट्रायंगल, इसकी एक साइड सपोज करो हमने क्या ले लिया बच्चों 3 सेंटीमीटर, दूसरी साइड सपोज करो हमने ले लिया इसकी कितनी बच्चों 4 सेंटीमीटर, और ये इसका हाइपोटेनस हो गया। ठीक है बच्चों, अगर ये 3 सेंटीमीटर है और ये राइट एंगल है, ये 4 है, तो डेफिनेटली आप पाइथागोरस थ्योरम से जान जाओगे कि ये जो साइड लॉन्गेस्ट साइड होगी वो कितनी सेंटीमीटर की हो जाएगी, 5 सेंटीमीटर। तो सपोज करो this point is A, this point is B and this point is C. ये आपके पास 5 सेंटीमीटर की लेंथ है। कितने 5 सेंटीमीटर। अब अगर मैं इसको इसके हाइपोटेनस के अबाउट में, इस हाइपोटेनस के अबाउट में रिवॉल्व करता हूं तो कुछ इस टाइप से आपको मिलेगा, ऐसा आपको डबल कोन मिल रहा है। ठीक है बच्चों, इस टाइप का आपको डबल कोन मिल रहा है। ये 3 तो ये भी आपके पास 3 सेंटीमीटर, ये 4 सेंटीमीटर तो ये भी आपके पास 4 सेंटीमीटर। तो अब हमें इस डबल कोन का, ठीक है बच्चों, ये जो डबल कोन आपको मिल रहा है, इस डबल कोन का सरफेस एरिया और वॉल्यूम दोनों ही चीजें हमें यहां पर फाइंड करना है। तो सपोज करो बच्चों यहां पर हमने इस पॉइंट को ले लिया आपका O, ठीक है, ये पॉइंट हमने O ले लिया, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इस डबल कोन का surface area and volume find करने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। एक बार ट्राइंगल हमने ले लिया आपका ए ओ बी, कौन सा ट्राइंगल ले लिया बच्चों, ए ओ बी, एंड एक दूसरा ट्राइंगल ले लिया हमने ए बी सी, दोनों राइट एंगल ट्राइंगल हमने ले लिया, ठीक है बच्चों, A O B and A B C. First वाले राइट एंगल ट्राइंगल, सेकंड वाले राइट एंगल ट्राइंगल में जो बीच का सेंटर है ये क्या है आपका 90 डिग्री होगा। तो ए ओ बी आपके पास कौन सा एंगल है बच्चों, आपका 90 डिग्री, और ए बी सी की अगर हम बात करें तो ये भी कौन सा एंगल आपका 90 डिग्री, यानी कि ए ओ बी ट्राइंगल में एंगल ओ 90 डिग्री और ए बी सी ट्राइंगल में एंगल बी आपका 90 डिग्री। क्लियर है यहां तक, समझ में आ गया। अब अगर आप नेक्स्ट में ध्यान से समझिए, ये जो एंगल ए आपको दिख रहा है, मतलब कि एंगल अगर मैं बोलूं ओ ए बी आपके पास इक्वल है एंगल बी ए सी के, ये दोनों में कॉमन एंगल है। तो दो एंगल अगर इक्वल हैं तो हम लिख सकते हैं by A A A similarity criteria, A A A similarity criteria, ठीक है बच्चों, ए ए ए सिमिलरिटी क्राइटेरिया, ये दोनों ट्राइंगल आपके क्या हो जाएंगे बच्चों, सिमिलर। ए ओ बी आपका सिमिलर हो जाएगा ट्राइंगल ए बी सी के। बहुत ही बढ़िया। अब ये दोनों ट्राइंगल अगर सिमिलर हो गए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान समझिएगा। अब अगर ये दोनों ट्राइंगल आपके सिमिलर हो गए तो करस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो, मतलब कि ए ओ अपॉन में आपका ए बी इक्वल टू होगा बच्चों ओ बी अपॉन में आपका बच्चों बी सी, ठीक है बच्चों, और इक्वल टू होगा ए बी अपॉन में आपका ए सी, ए बी अपॉन में आपका ए सी। चलिए हमने इन दोनों को ले लेना है, ठीक है, हमने ओ बी ले लिया, बी सी ले लिया, ए बी ले लिया, ए सी ले लिया। अब देख सकते हो ये थ्री, ये थ्री, ये फोर, ये फोर। अब देखना ध्यान से, चलिए तो इधर पर ओ बी कितना है बच्चों आपके पास, ओ बी सबसे पहले ये ओ बी को एज इट इज लिखे रहने दिया। बी सी की अगर हम बात करें तो ये फोर है, ए बी की अगर हम बात करें तो ये थ्री है, और ए सी की अगर हम बात करें तो ए सी यहां पर फाइव है। तो यहां पर O B equal to four three जा ट्वेल्व अपॉन में फाइव आपको निकल के आ गया। क्या आ गया बच्चों, ट्वेल्व अपॉन में फाइव सेंटीमीटर। यानी कि आपको इस राइट एंगल ट्रायंगल में, यानी कि अगर मैं बोलूं इस डबल कोन में जो रेडियस है, है ना, ये जो ओबी रेडियस है या ओसी अगर मैं बोलूं ए ओ बी, मान लो ये डी पॉइंट है, तो जो OB equal to OD, ये जो आपके पास आया बच्चों OB इक्वल टू ओडी, ये आपके पास ट्वेल्व बाई फाइव आपको निकल के आ गई, जो कि रेडियस ऑफ डबल कोन। क्या है बच्चों, रेडियस ऑफ डबल कोन, जो डबल कोन बन रहे हैं उनकी ये रेडियस हो गई, ठीक है। अब रेडियस आ गई, अब आपको निकालना क्या है बच्चों, वॉल्यूम निकालना है। क्या निकालना है बच्चों? सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ डबल कोन। तो चलिए डबल कोन का वॉल्यूम क्या होगा, ऊपर वाले कोन का वॉल्यूम है ना। तो सपोज करो इतनी हाइट आपके पास h1 है और यहां से लेकर के नीचे तक की हाइट मान लो h2 है, तो वॉल्यूम क्या बनेगा, one by three pi r square into में h1 plus में one by three pi r square into में h2। रेडियस तो दोनों की सेम रहने वाली, रेडियस तो चेंज होगी नहीं, तो ये बन जाएगा बच्चों वन बाई थ्री इंटू में पाई आर स्क्वायर ब्रैकेट में h1 प्लस में h2। Now you can solve it. तो वन बाई थ्री पाई के प्लेस पर पाई हमने लिखे रहने दिया, आप चाहो अपने अकॉर्डिंग वैल्यूज को रख लो। रेडियस आर के प्लेस पर ट्वेल्व अपॉन फाइव का होल स्क्वायर लिखोगे और h1 प्लस h2 ये टोटल हाइट हो गई। ये टोटल हाइट कितनी आ गई बच्चों, 5 सेंटीमीटर। तो यहां पर आपने 5 पुट कर दिया, तो ये क्या बन गया बच्चों, वन बाई थ्री इंटू में आपके पास ट्वेंटी टू बाई सेवन और यहां से आपके पास ट्वेल्व इंटू में ट्वेल्व अपॉन में यहां पर फाइव इंटू में फाइव इंटू में आपको फाइव, फाइव से एक फाइव कैंसिल, ठीक है, थ्री से आपने ट्वेल्व को फोर टाइम्स में कैंसिल कर दिया, तो यहां से आप करोगे तो कितना आ जाएगा बच्चों, ध्यान समझिएगा, ट्वेल्व फोर जो आपके पास फोर्टी एट बन गया, तो ट्वेंटी टू इंटू में आपके पास फोर्टी एट है, ओके, और सेवन फाइव जो आपके पास थर्टी फाइव है। नाउ आप सिंपली इसको मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल सकते हो वॉल्यूम, ठीक है बच्चों, इसको नॉर्मली मल्टीप्लाई करोगे वॉल्यूम आ जाएगा। तो ये बच्चों वॉल्यूम ऑफ डबल कोन हमको निकल के आया, ठीक है। अब सिमिलरली अगर हमें फाइंड क्या करना है बच्चों, surface area of double cone, surface area of double cone, तो डबल कोन का सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, सिंपल सा, ऊपर वाला ध्यान से, ऊपर वाला जो कोन है इसका सरफेस एरिया मान लो हमने स्लैंट हाइट सपोज करो ये बोल दिए L1 और ये स्लैंट हाइट सपोज करो बोल दिए L2, तो बन जाएगा बच्चों पाई आर L1 प्लस में आपके पास पाई आर L2। यही हुआ ना, ऊपर वाले का सरफेस एरिया और नीचे वाले कोन का सरफेस एरिया, तो इसको L1 ले लो, इसको L2 ले लो, तो यहां से बन जाएगा आपके पास पाई इंटू आर ब्रैकेट में L1 प्लस में L2, तो पाई की वैल्यू 22 बाई सेवन, रेडियस आर आपके पास 12 अपॉन में 5, L1 प्लस L2 मतलब कि 3 प्लस 4 आपके पास कितना बन गया बच्चों यहां पर 7। चलिए 7 से 7 कैंसिल, तो ये बन जाएगा 12 टू जा 24, कैरी आया आपके 2, 12 टू जा 24, इसमें 2 ऐड किया तो 26, 264 बाई 5 आपके पास सेंटीमीटर स्क्वायर, ये हमको सरफेस एरिया आ गया, और यहां पर सेंटीमीटर क्यूब आपके पास वॉल्यूम। तो इस तरीके से बच्चों हम डबल कोन का सरफेस एरिया और डबल कोन का वॉल्यूम दोनों ही चीजें हम इस प्रॉब्लम में आपका फाइंड कर सकते हैं। तो कैसा लगा बच्चों ये आपको क्वेश्चन? और ये वो क्वेश्चन है जिसमें 99 से परसेंट से ज्यादा बच्चे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में गलती करते हैं। तो बस मेन कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी हम हाइपोटेनस के अबाउट में रिवॉल्व करते हैं तो बच्चों क्या बनता है, यहां पर आपको एक डबल कोन फॉर्म होता नजर आता है। ठीक है बच्चों, तो आई होप आपको ये लेक्चर, ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। ठीक है, और हमारे इस चैनल को सभी लोग जरूर से सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें और बेल आइकन पर क्लिक जरूर से कर देना ताकि हर क्लास की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। Thank you so much.